Hey everyone, welcome to our channel. Guys, क्या आप भी हरी पत्ते वाली मेहंदी को अपने बालों पे यूज़ करते हैं? क्या आप भी हरी पत्ते वाली मेहंदी जब अपने बालों पे अप्लाई करते हैं तो वो यहाँ वहाँ से टपकने लगती है, अच्छे से आपके बालों पे नहीं चिपकती है और आपको बहुत ही अनकंफर्टेबल फील कराती है? अगर हाँ, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कैसे आपको उसका पेस्ट बनाना चाहिए, हरी पत्ते वाली मेहंदी को आपको कैसे पीसना चाहिए ताकि वो आपके बालों पे इजीली चिपक जाए और यहाँ वहाँ से ना टपके। गाइस, I promise you, जो मैं आपको बताने वाली हूँ वो अब तक आपको किसी ने नहीं बताया होगा पूरे यूट्यूब पे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, यहाँ पे मेरे पास है हरी मेहंदी के पत्ते। इनको मैंने प्लांट से अलग कर लिया है और अब आपको इसमें जो भी मोटी मोटी लकड़ियाँ हैं या जो भी कूड़ा है उसको अलग कर लेना है। उसके बाद आपको इसे वॉश करना है। वॉश हम इसलिए करेंगे ताकि मेहंदी के पत्तों पे जो भी धूल डर्ट जमा हो गया है वो सारा इजीली रिमूव हो जाए। गाइस, जब भी आप कोई मार्केट से सब्जी लेके आते हैं या फ्रूट्स लेके आते हैं तो आप उसे वॉश करके ही खाते हैं। इसी तरीके से आपको हमेशा प्लांट वाली मेहंदी को वॉश करके ही अप्लाई करना चाहिए। आप देख सकते हैं इसमें जिस पानी में हमने इसको वॉश किया है वो पानी कितना गंदा हो गया है। तो सिंपली से आपको वॉश करके इसको एक अलग प्लेट में रख लेना है और अब आपको वो करना है जो मैं आपको बताने वाली हूँ। अगर आप ये वाला स्टेप फॉलो नहीं करेंगे तो आपकी मेहंदी अच्छे से नहीं पिसेगी। सो फ्रेंड्स, अब आपको एक इस तरीके का प्लास्टिक का पॉलीथीन लेना है। अगर आपके पास इस तरीके का नहीं है तो जो मैं आपको दिखा रही हूँ, जो मार्केट से सब्जी रख के आती है उस तरीके का भी आप यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास ये था तो मैं इसको यूज़ कर रही हूँ। और अब आपको अपनी सारी मेहंदी, जो भी लीव्स हैं आपकी मेहंदी के, वो सारे इसमें डाल देने हैं और अब आपको इसे बंद कर देना है। आप चाहें तो नॉर्मल जो टेप होता है, सेलो टेप, उसकी हेल्प से इसको बंद कर सकते हैं या फिर आप इसमें पंच लगा के भी इसको बंद कर सकते हैं। एंड गाइस, आप लोग प्लीज़ ये ना सोचिएगा कि ये मैं आपको क्या करने बोल रही हूँ। प्लीज़ गाइस, मैं आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि आप एक बार इस तरीके से मेहंदी को अप्लाई करके देखिए, मेहंदी को पीस के देखिए। आप हमेशा इस तरीके से ही मेहंदी को पीसेंगे, ये मेरा वादा है आपसे। तो गाइस, सिंपली से आपको इसे डाल लेना है इसमें और आपको इसे रख देना है धूप में। चार से पाँच घंटे के लिए आपको इसे धूप में रखना है और चार से पाँच घंटे बाद आपकी मेहंदी कुछ इस तरीके की हो जाएगी। आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे तीन से चार घंटे हो गए हैं अपनी मेहंदी को धूप में रखे हुए और अब आपके जो मेहंदी के लीव्स हैं उनका कलर बिल्कुल चेंज हो गया है और वो बहुत ही सॉफ्ट हो गए हैं। एंड गाइस, आप प्लीज़ माइंड में ये मत लाइएगा कि मेहंदी को धूप में रखने से आपकी मेहंदी के बेनिफिट्स कम हो जाएंगे या फिर ख़त्म हो जाएंगे। तो जी नहीं गाइस, ऐसा कुछ भी नहीं होता है। अगर आप इन मेहंदी के पत्तों को डायरेक्टली धूप में रख देते हैं तो हो सकता है कि आपकी मेहंदी के बेनिफिट्स कम हो जाएं, लेकिन जिस तरीके से मैंने इसको रखा है इसके एक परसेंट भी बेनिफिट्स कम नहीं हुए हैं। और गाइस आप इसका कलर देख सकते हैं, मेरे हाथों पे अभी से इसका हल्का हल्का सा कलर लगना स्टार्ट हो गया है। सो, अब आपको इसको डाल लेना है मिक्सी के जार में और आपको इसमें ऐड करना है ऑनियन जूस। गाइस अगर आप ऑनियन जूस ऐड करना नहीं चाहते हैं तो आप इसमें नॉर्मल वाटर भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद सिंपली से आपको इसे ग्राइंड कर लेना है। आप देख सकते हैं गाइस ये कितने अच्छे से ग्राइंड हो गई है। गाइस अगर आप में से किसी ने भी कभी भी हरी patte wali mehndi को पीसा है या फिर अपने बालों पे अप्लाई किया है तो आपको पता होगा कि हरी patte wali mehndi का इतना प्यारा, इतना क्रीमी सा पेस्ट बनना बहुत ही मुश्किल है। कभी भी आपकी हरी patte wali mehndi का ऐसा पेस्ट नहीं बना होगा जिस तरीके का आप देख रहे हैं। And girls I promise you, अगर आपने एक बार मेरे बताए गए तरीके से मेहंदी को ग्राइंड कर लिया तो आप लाइफ टाइम यही प्रोसेस फॉलो करने वाली हैं और आप हमेशा मुझे thank you बोलने वाली हैं कि मैंने आपको इतना अच्छा आइडिया बताया है। तो चलिए अब मैं आपको बताती हूँ आपको इसे कैसे अप्लाई करना है। एंड अप्लाई करने से पहले आपको हमेशा दो बातों का ध्यान रखना है। पहला, आपको इसे वॉश किए हुए बालों में ही यूज़ करना है एंड सेकंड, आपको बड़े दांतों वाले कोम से पहले अपने बालों को अच्छे से कोम कर लेना है, सारा टेंगल रिमूव कर लेना है, देन आपको इसे अप्लाई करना है। एंड अप्लाई करने के लिए आपको अपने बालों को दो साइड में डिवाइड कर लेना है और फिर आपको सेंटर से मेहंदी लगाना स्टार्ट करना है। गाइस मैं एक वीडियो में ऑलरेडी आपको बता चुकी हूँ कि आपको कैसे Mehandi apply करनी चाहिए। जिस तरीके से मैंने आपको बताया है, अगर आप उस तरीके से मेहंदी को अप्लाई करेंगे तो आपका एक एक बाल और आपकी पूरी स्कैल्प अच्छे से कोट हो जाएगी। जो भी आपकी मेहंदी के बेनिफिट्स हैं वो आपकी हेयर लेंथ के साथ साथ आपकी स्कैल्प को भी मिल पाएंगे। तो अगर आप चाहें तो वो वाला वीडियो देख सकते हैं, उसका लिंक मैं आपको आई बटन पे दे दूँगी, तो आप लोग उसको एक बार ज़रूर चेकआउट कीजिएगा। और यहाँ पे मैंने Mehandi apply कर ली है और आप देख सकते हैं एक बूंद भी मेहंदी से पानी नहीं निकल रहा है। बहुत ही इजीली और बहुत ही अच्छे से मैंने Mehandi apply कर ली है। एंड Mehandi apply करने के बाद दो से तीन मिनट के लिए मैं अच्छे से अपनी स्कैल्प को मसाज दूंगी, उसके बाद बन बना लूँगी और जो भी एक्स्ट्रा मेहंदी मेरे फोरहेड पे लग गई है उसको वाइप कर लूँगी। एंड गाइस जो मेरे हाथों पे आपको मेहंदी के स्टेन दिख रहे हैं इसको भी मैं बहुत ही ईजीली रिमूव कर दूंगी और इसका वीडियो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी।
सो गाइस, जैसा कि आपने देखा, हरी patte wali mehndi को पीसना, अप्लाई करना बहुत ही इजी है। आप बहुत ही इजीली इसको पीस सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं और अपने बालों को बहुत ही लंबा, काला, घना, मुलायम और हेल्दी बना सकते हैं।
एंड गाइस, जब भी आप हरी पत्ते वाली मेहंदी को अपने बालों पे अप्लाई करते हैं उसके बाद आपको डायरेक्टली शैम्पू नहीं करना है बालों पे, आपको नॉर्मल वाटर से ही अपने बालों को वॉश करना है, जैसे अभी मैंने किया है। और गाइस, अभी मुझे आधा घंटा हो चुका है हेयर वॉश किए हुए और मेरे बाल अभी भी आधे गीले सूखे हैं। तो अभी मैं जा रही हूँ बालों में भर भर के ऑयलिंग करने। आपको ना मेहंदी लगाने के बाद अपने बालों में ढेर सारा ऑयलिंग करना है और नेक्स्ट मॉर्निंग आपको शैम्पू की हेल्प से अपना हेयर वॉश कर लेना है। That's it guys, आपको इतना ही करना है। तो गाइस, ये था आज का वीडियो। I just hope आपको अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइस वीडियो को लाइक करना। अगर आप न्यू हैं तो चैनल सब्सक्राइब करना, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो मिलती हूँ मैं आपसे एक और नए बेहतरीन एपिसोड के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।